करने वाले एक्सोसाइज सी चैप्टर नमबर वारा फाइफ है पर्मोटेशन और कॉम्बिनेशन गाई हम ओल्लेडी डिसकस कर चुके हैं एक्सोसाइज ए एंड बी यदि आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो उनकर जाकर देखिए और गाई चैनल को सस्क्राइब जिससे कि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और गाई वीडियो को जादा से जादा से शेयर कीजिए ताकि और स्टूडेंट की भी हेल्प हो सके ठीक है तो आईए सबसे पहले फर्स्टम सीक्यू को डिसकस करते हैं फर्स्टम सीक्यू में देखिए तो इसकी वैल्यू फाइंड आउट करने हैं गाई देखिए मैं आपको फर्स्ट वेडियो में भी बताया था ट्वेल सी फॉर को किस तरीके से सोल कर सकते हैं गाई देखिए ट्वेल को कितनी बार हमें ओपन करना पड़ेगा फॉर टामस ठीक है तो कितनी हो जाएगा सब्सक्राइब करना पड़ेगा थिक है तीक है एक बात ध्यान रहें रहाएं जैसे ट्वेल सी थी तो गईच देखिए ट्वेल को इतने टाइम करना जीतना हमारी आर की वैल्यों है और हमारा क्या है की प्लीट ओपन होता है ठीक है अब गाई देखिए चारती है बारा ठीक चैंसल हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा गाई देखिए दो पंजे दस ठीक अब गाई देखिए कितना हो गया मेरा ग्यारा इंटू में कितना पांच निम पैंतालिस ठीक प्लस अब गाईस देखेंगे यह कैंजिल हो जाएगा मेरे कितन हो जाएगा 6 गाईस देखेंगे ग्यारचीं26 heart Wick 16 bebra gal 610 ठीक है मैं यह दीजिव को 16 करता हूं तो गाईस देखेंगे मेरा कितना और एकलग 15 देखिए 56 है हमसे n and r की value find out करवा रहा है अब गाई देखिए हम क्या करते हैं सबसे पहले option को उठाकर put up करते हैं ठीक है जो भी option क्या है कि मेरा ncr put करने पर 56 देगा वो option क्या होगा मेरा correct answer होगा गाई देखिए सबसे पहले में यह option को put up करता हूँ ठीक है तो गाई देखिए सबसे first वाला क्या होता है मेरा n होता है और second क्या होता है r होता है ठीक है तो देखिए 3C2 गईज देखिए 3C2 को यदि मैं solve करता हूँ तो गईज देखिए मेरा 56 नहीं आएगा ठीक है तो ये option तो क्या है कि incorrect हो जाएगा अब गईज देखिए 8C3 को यदि मैं solve करता हूँ तो गईज देखिए कितना आजाएगा मेरा 8 into 7 into 6 ठीक है और गईज देखिए कितना हो जाएगा 321 अब गईज देखिए इससे cancel हो जाएगा और 8 सत्य कितना रहा है 56 ठीक है तो option B क्या होगा मेरा correct answer होगा I hope कि आपको एक clear हुआ होगा अब गईज देखिए दोनों side equal है 18 18 है ठीक है तो गईज देखिए मैं इसको क्या कर सकता हूँ R मेरा कितना हो जाएगा R plus 2 ठीक है R जो add हो जाता है और is equal to कितना हो जाएगा 18 ठीक है यदि मैं इसको solve करता हो तो मेरा कितना आ जाएगा 2R plus 2 is equal to 18 अब गईज देखिए 8C5 कितना होगा अभी उपर भी solve करा था हमने 8C5, 8 into 7 into 6 ठीक है, 8 into 7 into 6 into 5 into 4, ठीक है 5 times open करना है मुझे 8 को और 5 को क्या है कि complete open करना पड़ेगा, 5, 4, 3, 2, 1 ठीक है गाई, देखिए तो गाई देखिए, 5 से 5 cancel, 4 से 4 cancel ठीक है, गाई देखिए, 3 दो नीचे cancel कितना होगा गाई, देखिए, मेरा 8, 7, 6 तो option C क्या होगा, मेरा correct answer होगा, I hope कि आपको एक clear होगा, और तो MCQ को जाए, गाई जम यदि ऐसे ही solve करते हैं, डारेक्ट तो काफी lengthy process होजाएगा, गाई ठीक है, गाई इसका एक method, और भी हम इसको Pascal triangle के low से भी हम इसको solve कर सकते हैं, लेकिन वो भी क्या है कि lengthy process हो जाएगा, क्यूंकि गाई देखिए, जब तक हमारा Pascal triangle में भी 56, 28 और 8 value नहीं आएगी, तब तक हमें उसको solve करना पड़ेगा, ठीक है, गाई देखिए, इसको हम direct solve करते हैं, तो काफी lengthy हो जाएगा, यह mcq, ठीक है, इसलिए मैं गाई इसको आपको एक separate video लगसे provide करा दूँगा, इसकी ठीक है, 4th mcq की only, तो गाई अभी इसको skip कर देते हैं, ठीक है, next video में इसको discuss करेंगे, 5th में क्या करा, a person has 8 friends, किसी person के 8 में ठीक है, the number of ways in which he may invites one or more of them to a dinner, गाई देखिए, वह क्या होगा कि, या तो किसी एक friend को invite करेंगा, ठीक है, या हो सकता है, कि किसी दो friend को invite करें, या हो सकता है, कि किसी तीन friend को invites करें, या ऐसा भी कर सकता है, कि वह 8 friends को dinner पर invite कर सकता है, ठीक है guys, तो देखिए, इस case में क्या होता है, 8C1 plus 8C2, ठीक है, हम plus करते जाते हैं, कितने तक जितने number of terms से, क्या है कि जितने number of तरीके से, वह invite कर सकता है, अपने friends को, तो guys, देखिए, 8C8, अब गाई देखिए, यदि हम इसको solve करते हैं, तो guys minus 1, अब guys, देखिए, 2 की power 8 को करता हूँ, तो कितना आता है, मेरा 256, minus 1, कितना आ रहा है guys, देखिए, 255, ठीक है, तो 255 तरीके से, वह, क्या है, अपने मित्र को invite कर सकता है, ठीक है, तो option B क्या होगा, मेरा correct answer होगा, I hope कि आपको clear हुआ होगा, आए 6, देखिए, guys, refrigerator है, washing machine है, and cooler है, अब guys, देखिए, वो क्या कर सकता है, कि, कह रहा है कि, एक या एक से ज़्यादों को select करे, अब guys, same condition हाती है, वो क्या करेगा, 4C1, या तो एक को select करेगा, 4C2 भी कर सकता है, वो 4C3 भी कर सकता है, और guys, हो सकता है कि, चारों की चारों को select कर ले, कहीं कि, हा कितनी होती है, 16, और minus 1, तो guys, देखिए, कितना हा रहा है, मेरा 15, अब guys, देखिए, पंदरा हा रहा है, मेरा answer, अब देखने है, A option क्या होगा, मेरा correct answer होगा, ठीक है, I hope कि आपको clear हुआ होगा, easily, देखिए guys, देखिए, 7th में क्या कर रहा है, NC 10 is equal to, कितना है guys, देखिए, NC 14 is equal to, हमें find out करना है, then 25CN, guys, देखिए, N की value मैंने आपको बताईती है, अभी कैसे निकाल सकते हैं, हम N की value guys, देखिए, N ऊपर क्या है कि सेम है, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ guys, देखिए, मेरा R plus R हो जाएगा, 10 plus 14 is equal to, कितना होता है guys, मेरा N, ठीक है, N की value मेरे पास कितनी आगई guys, देखिए, 24 आगई, ठीक, अब guys, देखिए, मेरा कितना है, 20CN, guys, देखिए, N की value कितनी है, यह मेरे 24, तो guys, देखिए, मैं इसको कैसा solve कर सकता हूँ, मेरा क्या होता है, 25 factorial, NCR का formula, और guys, क्या होता है, देखिए, R factorial, कितना, 24 factorial, bracket में कितना guys, देखिए N-R, तो कितना हो जागा guys, देखिए, 1 factorial, और 1 factorial मेरा कितना होता है, 1 ही होता है, अब guys, देखिए, 25 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 25 into 24 factorial, और upon में कितना बचा था मेरा, 24 factorial, 24 से 24 cancel हो जागा guys, मेरा final answer क्या रहा, 25, ठीक, तो option B क्या होगा, मेरा correct answer होगा, I hope कि आपको एक clear होगा अब guys, देखिए, इसके साथ 10 देखिए, फिर उसके बाद में हम discuss करते हैं, turn 9 को, क्या करता है, the number of diagonal in a dexagon, ठीक है guys, dexagon के diagonal में कितने वो होगे, ठीक, कितने dexagon होगे, एक diagonal में guys, देखिए, इसके लिए हमारा एक formula होता है, इसने formula हिंट में हमें दे भी रखा है, 1 by 2 N, N क ठीक है guys, देखिए, तो मैं क्या करता हूँ, 1 by 2 N की value मेरे पास कितनी है guys, देखिए, dexagon में कितनी होती है, 10, तो guys, देखिए, कितनी हो जाएगी, into में 10, और into में 10 में से 3 जाएगे, guys, कितने बचेंगे, 7, तो कितने हो गए guys, देखिए, 2, 5, 10, 5, 70, कितने होते हैं, 35, तो ठीक है guys, देखिए, 8 में क्या कर रहा है, out of 7 gents and 4 ladies, a committee of 5 is to be formed, हमें क्या कि 7 gents में से, और 4 ladies में से, एक committee form करनी है, 5 member की, ठीक है, the number of committee, such that, each committee includes at least 1 lady, guys, क्या रहा है कि, कम से कम, एक lady include होनी चाहिए, जाद से जादा कितनी हो सकती है, ठीक है, तो guys, देखिए, मैं क्या कर सकत हो, मैं 4C1, एक lady ले लिए, मैंने, बाकी के 4 क्या लूँआ, जैस कितने 7, तो 7C4 हो जाएगा, मेरा, ठीक, अब गाई, देखिए, यदि मैं 4, 2 lady भी ले सकता हूँ, अब गाई, 3 भी ले सकता हूँ, 4C3 और 4C4 भी ले सकता हूँ, ठीक, उसने कहाता है, कि कम से कम, एक lady जो तो कितना ऐगा, मेरा 4 ही आएगा, और गाई देखिए, 7C4 को यदि मैं 6 करता हूँ, कितना आएगा, मेरा 7 इंटू 6 इंटू 5 इंटू 4, ठीक, अब गाई, देखिए, कितना हो जाएगा, 4 इंटू 3 इंटू 2, तो गाई, देखिए, 4C4 करता हूँ, ये ये चैंसील हो तो गाइज देखिए 2 दूनी 4, कितना हो जाएगा 6, ठिक है, अब गाइज देखिए 7 सी 3 को solve कर लेते हैं कितना आएगा, 7 इन्टू 6 इन्टू 5 3 इन्टू 2 तो गाइज देखिए, यहाँ से यह cancel हो जाएगा, कितना बचाँ गाईगा 5-7-35, ठिक है तो 35 और इंटू में कितना हो जाएगा गाई 6 तो मेरा कितना रहा है दो 110 ठीक अब गाई देखे 4C3 3 को तो कितना खाल आएगा और 7C2 को यद में सोल करता हो गाई देखें मेरा कितना आएगा 7 कितना जाएगा ये 3 ठीक है 1 और 7C1 कितना हो जाएगा गाई देखिए 7 तो यह कितना आ रहा है मेरा 7 अब इन सबको add कर लेते हैं वो क्या होगा मेरा final answer होगा ठीक तो गाई देखिए 140 प्लस 210 84 84 प्लस 7 तो गाई देखिए मेरा कितना आ रहा है 441 ठीक है अब देखिए कौन सा उप्सन जो इसको satisfy कर रहा है तो गाई देखिए सी ओप्सन क्या होगा मेरा correct answer होगा ठीक आयोप कि आपको क्लेर होगा स्रिफ आप से क्या रहा है कम सा कम एक लेड़ी होनी चाहिए जाद से ज्यादा कितनी भी हो जाए उससे कोई problem नहीं है यह 9 देखते हैं गाई देखिए 9 तो में क्या कर रहा है सबसे पहले अप्सन को पुट अप करता हूँ तो गाई देखिए मेरा कितना वजाएगा यह 28 फैक्टोरियल ठीक है जाएज देखिए मैं इसको क्या लिख सकता हूँ 28 C कितना हो जाएगा गाई देखिए यहां से यहां से यह गाएगा, तो गाइस देखिए, यहां से यह इसको यहां से हुआँ अजिया, गयुक्त अब जैए मेरा कितना हो जाएगा ये मेरा इसको कैंसिल करते हो और डूटना एगा देखर दो निम तीन निम 27 तो गाइज देखर मैं अब चैक नाइन इन टुमें 25 और डिवाइड वाइड बाई 11 ठीक है तो मेरा कितना रहा है2 225 एलेवन तो गई देखे फॉस्ट ऑप्शन ही क्या होगा मेरा टांसर ऑगा ठीक आगे जाने के मुझे रिख्वायर्मेंट तो मेरे पास कितने पॉइंट होने चाहिए टू जब तक दो पॉइंट नहीं होगे मेरे पास कोई भी लाइन ड्रो नहीं होगी ठीक है अब गाईज देखें एक बात और आपको मैं बताता हूं कभी घाई जमेट्री के जो भी हम क्रूं करते लिए टीप में डिस्कस करेंगे गाई यदी हमने इसके इसके को डिसकस करते हैं तो उसमें डिसकस करेंगे ठीक है अब इम डिसकस नहीं करते हैं स्रीफ और स्रीफ आपको यह बात ध्यान रखनी है always कभी भी जमें trick का कोई भी mcq solve कर रहे हैं तो आप combination का use करेंगे उसमें ठीक है तो आईए गाईज देखते हैं अब गाईज देखें क्या करता देरा 12 points in a plane in which 5 are collinear अब गाईज सबसे पहले आपको यह पता होनी चाहिए कि collinear होते क्या हैं गाईज देखें collinear point वो होते हैं जो कि एक line पर होते हैं ठीक है जैसे कि यह एक दो तीन चार पांच ठीक है पांच कह रहा था पांच क्या है कि गाईज को लिनियर point है जो एक line पर है अब गाई एक line पर point है तो यह triangle तो draw करेंगे नहीं ठीक है अब गाईज देखिए, मैंने आपको क्या बताया थे, कोंबिनेशन का यूज होगा, ठीक, अब गाईज देखिए, हमारे पास कितने पॉइंट है, टोटल 12, ठीक है, तो गाईज देखिए, यदि मैं ट्राइंगल को ड्रो करता हूँ, तो मेरे पास कितने हो जगा, गाईज 12, C, 3, ठीक है, ट्राइंगल को ड्रो करने के लिए, बट गाईज, क्या था कि जो 5 पॉइंट थे हमारे, 5 को लिनियर पॉइंट है, वो तो ट्राइंगल को ड्रो करेंगे ही नहीं, ठीक है, तो उसमें से क्या करेंगे, कि हम माइनस कर देंगे, कितना 5, C, 3, क्यों गाईज, कर लें, उसमें से कौन से पॉइंट, जो कि हमारे को लिनियर है, ठीक, अब इसको सोल कर लेते हैं, कितना हो जाएगा, 12 into 11 into 10, 3 को ओपन करते है, 3, 2 into 1, माइनस कितना हो जाएगा, 5 into 4 into 3, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, 3 into 2 into 1, तो गाईज, देखिए, 3 से 3 कैंसिल हो जाए और 20 की 11 से multiply करता हूँ, तो कितना आ रहा है, देखिए मेरा, 220 आ रहा है, ठीक है, तो गाईज, देखिए, 220 में से यदि में 10 माइनस करता हूँ, तो कितना आएगा, मेरा 210, final answer होगा, ठीक है, तो option C क्या होगा, मेरा correct answer होगा, ठीक है, I hope कि आपको clear हुआ होगा, स्रिफ और स सकता, देखिए, कि अगरा, 12 में, the number of straight line, obtained by joining, 16 point on a plane, ठीक है, कि अगरा, no three of them, begin on the same line, गाईज, देखिए, हमें क्या है, कि line को draw करना है, अब गाईज, देखिए, line draw करने के लिए, मुझे, कितने points की requirement होती है, 2, यदि मेरे पास 2 point है, तो में line को draw कर सकता हूँ, अब गाई कोई भी कोर्शन आए, कोई भी MCQI, जो matrix related, सब में क्या है कि combination का use होगा, तो गाईज, देखिए, कितना हो जाएगा, 16 into 15, कितना हो जाएगा, 2 into 1, गाईज, देखिए, 2, 8, 16, 15 into 8 करता हूँ, गाईज, मेरे कितना आ रहा है, 120, ठीक है, तो option A क्या होगा, मेरा correct answer होगा, 13 द number of candidates, not greater than the number of to be elected, अब गाईज, देखिए, simply क्या कहना चारा ही है, हमारे पास 5 candidates है, जिनमें से हमें 3 को select करना है, 3 से ज्यादा को select नहीं कर सकते, ठीक, क्योंकि गाईज, देखिए, vote करने के लिए, क्या है, कि 3 ही member vote कर सकते है, ठीक है, जितने member हमें select करने है, उतने ही vote कर सक सकते, जितने हमें member select करने हैं, उससे ज्यादा vote नहीं कर सकते, तो गाईज, 5C5 कितना होता है, मेरा 5 ही होता है, ठीक है, 5C1 प्लस, ठीक है, यदि हम प्लस करते हैं, तो गाईज, देखिए, मेरा 5C1 प्लस 5C2 कितना जाएगा गाई, देखिए, 5 into 4, ये 2 हो जाएगा, प्लस 5C3 को गाई, देखिए, मैं क्या लिख सकता हूँ, 3, और 3 into 2 into 1, तो गाई, देखिए, 3 से 3 cancel हो जाएगा, 2 से 4 cancel होगा, गाई, देखिए, ये कितना जाएगा, तो मेरा कितना होगा, 5 प्लस 10, प्लस 10, ठीक है गाई, क्योंकि गाई, देखिए, कितना होता है, 5 दूनी 10, और क्लियर होगा, स्रिफ और स्रिफ इसमें क्या बात ध्यान रखनी ती है, कह रहा था कि हमारे पास 5 candidates है, जिनमें से हमको 3 को select करना है, ठीक है, तीन से ज़्यादों को हम elect नहीं कर सकते हैं, ठीक, 14 में क्या करा है, every 2% second with each other in a party and the total number of seconds 66, गया रहा है कि 2% second करते हैं, आपस में एक party के में, जिसमें total second होते हैं 66, क्या रहा है the number of guests in a party, गया नमबर of guests बताने हमें कितने हैं party में, अब गयाई, second जो होता है, आपस में तो एक person अपने आपसे second करेंगा नहीं, second करने के लिए कि member की requirement होती है, दो person की requirement होती है, और ये कह भी रहा है, every 2% second with each other, ठीक है, आपस में second करते हैं, अब गयाई, second करेंगे तो मेरा कितना होगा, nc2, अब गयाई, देखे, मेरे पास nc2, 2 क्यों गयाई, देखे, 2% की requirement second करने के लिए, अब n कितने हैं, हमारे पास हमें नहीं पता, इसको solve करने पर हमारे कितना आता है, देखे, 66, हमें इसकी value दे रखे, इसने nc2 की, total second कितने हुए, हमारे 66 हुए, अब गयाई, देखे, n के place पर मैं option को put up करता हूँ, जो भी option मुझे 66 देगा, वो option क्या होगा, मेरा correct answer होगा, देखे, option b को put करता हूँ, क्योंकि a option से तो म होगा, मेरा correct answer होगा, I hope कि आपको clear होगा, क्योंकि nc2, हमें ये बात ध्यान रखने है, इसकी value उमारे पास कितनी थी, 66, 15 देखते है, 15 में क्या करा, the number of parallelogram, that can be formed from the set of four parallel lines, intersecting the another set of three parallel lines, अब गाई देखे, कह रहा है कि, 4 parallel lines, जो है, 3 parallel lines को intersect करती है, उन से बनने वाले parallelogram, बता है, ये कितने होगे, अब गाई देखे, सबसे पहले बात आती है, कि parallelogram होता क्या है, ठीक, तो गाई देखे, ये क्या है एक parallelogram है, ठीक, आपको पता होगी, जो कि दो साइट से मिलकर बनता है, दो और दो चार, ठीक, यदि चार parallelogram, चार हमारी line है, parallel, तो उन से हम क्या है कि parallelogram को draw कर सकते हैं, अब गाई देखे, ये क्या करा है, कि four parallel line है, हमारी ठीक है, जिन में से क्या करा है, कि तीन parallel line उनको intersect कर से तीक है, एम और न क्या है, गाई देखे, एक parallel line, जो हमारे पास four set का given है, और एक set, जो ए, ठी parallel lines का मार पास given है, तो गाई देखे, कितना हो जाएगा, मेरा four c two into my three c two, ठीक है, तो गाई देखे, four into three, two into one, तो गाई जी कितना हो जाएगा, three into two, तू इंटू में वन तू से टू कैंसिल हो जाएगा गाई दो दूनी चाहर ठीक कितना हो जाएगा देखते हैं तू तू जा इए कितना रहा है पहलेगा तो ओसन बी क्या होगा मेरा क्रेक्ट आंसर होगा लगा है शिक्स्टिन को डिसकस करने से सेवंटीन करते हैं ताकि आप तो गाइस देखे, 17 में क्या कहता है, the number of ways, in which 15 mango can be equally divided among three students, गाइस देखे, हमें 15 mango हैं हमारे पास, जिनको equally divide करना है, तीन इस्टूएंट में तो गाइस देखे, एक के हिस्से में कितने आएंगे, फाइफ मैंगो आएंगे, ठीक है, अब गाइस देखे, कभी भी जब हमें, को कोई भी हमारे पास item होता है, ठीक है, things को में divide करना होता है, तो गाइस देखे, हम क्या करते है, and factorial upon में, उतने factorial से divide करते हैं, जितने कि गाइस, एक के हिस्से में आ रही है, ठीक है, एक परसन के, तो गाइस देखे, इसका simply क्या हो जाएगा, 15 factorial, ठीक, divided by, गाइस देखे, कि 3 times क्यों कराएगा, इसमें 5 factorial, क्योंकि 3 student में equally divide करना है, ठीक है, तो गाइस देखे, यह मेरा कितना हो जाएगा, 15 factorial divided by, 5 factorial की power 3, ठीक है, तो option B क्या होगा, इसमें मेरा correct answer होगा, स्रिफ और स्रिफ गाइस, आपको क्या धियान रखना है, कभी भी, कोई भी वस्तु को यदि क करने के लिए equally, तो simply आपको क्या करना है, n factorial upon में, p factorial, q factorial, r factorial, ठीक है, जितने भी वस्तु हमें divide करने है, 3 student पर करने है, तो जितनी एक हिस्से में आ रही है, उतने से हमें divide कर देना है, factorial से, ठीक, अब गाइस देखे, 16 को discuss करते है, the number of wage, in which 12 student can be equally divided into 3 groups, अब गाइस देखे, यहाँ पर 17 में क्या था, हमें things को divide करना था, ठीक है, items को distribute करना था, अब गाइस कहें कि हमें group को form करना है, ठीक है, 12 student है, equally divide करने, 3 group हमें जो है, बनाने उसके, ठीक है, अब गाइस देखे, एक group में कितने students आएंगे, 4, ठीक है, तो गाइस देखे, इसको क्या हो जाएगा, 12 factorial divided by, 4 factorial, into 4 factorial, into 4 factorial, ठीक है, गाइस देखे, नीचे भी हमने क्या करा था, 17 में भी same करा था, बट, इसमें एक extra step क्या करने है, गाइस देखे, हमने कितने group में join को divide किया, 12 student को, 3, तो गाइस देखे, 3 factorial से extra multiply हो जाती है, श्रिफ और स्रिफ, आपको ये बात ध्यान रखनी है, हमेशा गाइस बस आपको श्रिफ और श्रिफ ये बात ध्यान रखनी है, मैंने आपको इसलिए पहले कराया, 17, गाइस यदि हमें item को distribute करने के लिए कह रहा है, ठीक है, तो हम simply क्या करेंगे, n factorial, अपोन में जितने number of में divide करना है, जितने student एक group में आ रहे है, ठीक है, जितन है, तो गईदेखे, इसको solve करते हैं, गाइस देखे, 12 factorial को हम solve करते हमें, calculator पर solve कर लीजिए, कितना आ रहा है, गाइस देख लेते हैं, 12 into 11, into 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, गाइस देखे, इसका divide into करने पर, 12 factorial को solve करने कितना रहा है, गाइस देखे, 479 00, 1600, ठीक, तर देखे, इस से प्रक्राइब करने पर कितना रहा है मेरा 6 अब गाई देखिए यदि मैं इसको complete डिवाइड करता हूं तो मेरा कितना रहा है देखिए 5775 आ ठीक है फाइनल अंसर तो गाई देखिए यह उप्षन क्या होगा मेरा correct answer होगा ठीक आई होप कि आपको दोनों सब्सक्राइब करता है तो इंटु में हमें क्या करना है जितने ग्रूप में भी हम डिवाइड कर रहे है उतने फैक्टोरियल से एक्स्ट्रा मंटिप्लाइब कर देनी है में ठीक है 18 देखिए 18 में कहें रहा है combination का यूज किया जाता है त्हिक है अब गाएस देखिए code को draw करने के लिए हमारे बार पास कितने points चाहिए न कई हैं देखिए यह code होती जो cycle के side में हम डालते है code होती है ठीक है है और गाईस देखिए total points हमारे पास कितने eight हैं तो गया हो जाएगा मेरा eight जी two ठीक है कितने होता है मेरा 28 होते हैं ठीक है तो option C क्या होगा मेरा correct answer होगा इन देखे गई 19 में क्या करा एक committee of three ladies and four gents is to be formed out of eight ladies and seven gents Mr. X Mrs. X refuse to serve in a committee in which Mr. Y ठीक है is a member the number of such committee is guys देखे क्या करा है कि एक committee में form करनी है three ladies and four gents की out of कितने में से eight ladies and seven gents अब क्यारा गाई मिसीज एक्स जो है वो मना कर देती है उस committee में आने से जिसमें Mr. Y है ठीक है और गाई देखे क्या है कि number of such committee हम कितनी तरीके से committee को form कर सकते है अब गाई देखे सबसे पहले बात आती है कि हम क्या है कि इसमें total number of outcome निकाल ले दे हमकी committee को कितनी तरीके से form कर सकते है अब फिर उसमें से उसको minus कर देंगे जिसमें कि Mr. X और Mrs. X दोनों है हमारे ठीक है अब गाई देखे तो total में committee को कितनी तरीके से form कर सकता हूं 8C3 into में गाई देखे मेरा कितना हो जाएगा 7C4 यह क्या है गाई देखे मेरा total outcome हो गई अब गाई देखे मैं इसमें से minus कर देता हूं कौन से जब गाई मेरे Mrs. X और Mr. Y एक committee में अब गाई देखे मिसी एक्स हैं तो गाई देखे टोटल मुझे कितनी लेडिज लेनी थी थिरी अब मैं मान के चल लाओं कि पहले से जो मिसी एक्स है वो committee में इंक्लूद है तो गाई देखे मैं कितना करूँगा मेरी हो जाएगी एक सेकंड गाई देखे यहां पर एक लीज तो पहले से ले लिए मैंने तो कितना हो जाएगा मेरा यहां पर देखे सैवन सी टू ठीक है और गाई देखे इन Two में कितना हो जाएगा गाई देखे अब जैन्स है गाई देखे मुझे पूर जयंट को सेलेक्ट करना था, जिसमें से मैं एक को डेडी कर चुका हूँ, हाँ बही, यह तो इस कमेटी में रहे गई रहेगा, Mr. X, Mr. Y, ठीक है, तो गाई देखें, यहाँ पर टोटल जयंट कितने थे, 7 तो इक कितना हो जाएगा, गैब मेरा 6 एक कम कर देंगे कितना 6 कि 5 ठीक है अब गाई देखे यदि मैं सको्न ऐए कितना सकता हूं 7 इंटू 6 और यह तू इंटु 1 और गाई इंटू में कितना occurring एगा 6 इंटू 5 इंटू 4 और यह कितना हो जाएगा देखे तो 2 कैंस गई देखे यह, कितना हो जाएगा दो तिया छे ठीक है गई देखिए साथ या 21 और इंटू में गई देखिए कितना हो गया पांच चोग 20 ठीक माइनस कर देंगे कितना हो रहा है गई देखिए मेरा ये सोरी गई एक सेकिन देखिए मेरा कितना आ रहा है 420 आ जाएगा ठीक है गाईज आईए देखते हैं माइनस कर देंगे गाईज देखी यदि मैं इसको सोल करता हूं तो मेरा कितना आएगा कर लेते हैं गाई देखिए 8 इंटु 7 इंटु 6 3 इंटु 2 इंटु 1 तो गाईज देखिए कितना आ रहा है तो मेरा मैरा पांस सत्य पेंतिस हो जाएगा यह ठीक है और इंटु मेरा करता हूं गाई देखिए तो मैं इसको सोल कर सकता हूं 7 इंटु 6 इंटु 5 इंटू 4 ठीक है और यह कितना हो जाएगा 4 3 2 1 रहे है फाए 4 सा 4 तो उप्सन ड क्या होगा मेरा क्रेक्ट आंसर होगा सिर्फ और सिंपल यह धियान रखना है कि हमने टोटल कमेटी जितने तरीके से फोर्म हो सकती है उसमें से क्या माइनस किया है कि जिसमें दो नो आ तो उसमें सब्सक्राइब ख्रवा समें साथी यह थैडि 91 ठीक है क्योंकि r की value मेरी कितनी की आना नाइनना आ तो 500 अनरा फाइफ तो आपको क्या है कि formula रखना है आप N की value easily find out कर सकते हैं कितनी आ रही थी मेरी n plus 1 c r is equal to कितना था n c r plus n c r minus 1 ठीक है गाईज अब यदि हमें इस formula से compare करता हूँ इस equation को जो हमारे पास given है तो मेरी n की value कितनी आ रही है गाईज देखे 499 आ जाएगी ठीक है आई होपके आपको clear होगा तो option d क्या होगा मेरा correct answer होगा स्रिफ और स्रिफ आपको formula याद होना चाहिए ठीक है यदि हम इस formula से इसको compare करते है तो गाईज देखे मेरी n की value find out हो जाती है ठीक है अब गाईज इसको complete भी solve कर सकते हैं वो काफी lengthy process हो जाएगा इसलिए हमने आप उसको solve नहीं कराए देखें देखें नाइंत में क्या करा है the supreme court has given a six to three decision अब holding a lower court अब गाईज देखें supreme court ने decision दिये है six क्या है six to nine का मतलब क्या है six तो जो हैं में favor में decision मिले और nine जो हैं मारे against में decision हुए है ठीक है अब करा है the number of which it can give the majority decision to reverse the lower court अब गाईज देखें कि majority decision कितने होंगे जो decision आया lower court का उसको reverse करने के लिए अब गाईज देखें total decision हमारे पास कितने आये nine six to favor में और three कितने हमारे against में अब गाईज देखें यदि मैं इसको reverse करने के लिए क्या चाहिए मुझे कि हाफ से ज़्यादा क्या हो कि decision जो है reverse हो जाए ठीक है अब गाई देखें total कितने थे nine तो गाई देखें यदि मैं क्या करता हूँ nine c five ठीक है nine c five कर देता हूँ तो गाई देखें मेरे जो भी decision है वो क्या कि reverse हो जाएंगे majority में reverse हो जाएंगे किस से lower coat से तो गाई देखें कितना हो जाएगा यह nine c six plus nine c seven plus nine c eight और plus nine c nine ठीक है गाई अब गाई देखें इसको आप खुद solve करेंगे ठीक है यह अभी मैंने ऊपर भी जो mcq discuss किया थे उसमें भी आपको solve करके दिखाया था ठीक है लेडिज वाले में भी solve करके दिखाया था कि nine c five कैसे तो आप इसको खुद solve करेंगे गाई देखें यदि मैं इसको solve करता हूं तो मेरे कितना आता है two five six आएगा गाई इसको solve करने पर ठीक है तो option a क्या होगा मेरा correct answer होगा I hope कि आपको clear होगा गाई सिर्फ और सिर्फ इसमें क्या कह रहा था कि हमाई decision मिले six हमारे favor में और three हमारे unfavor में अगेंस्ट में ठीक है तो उनमें से कह रहा था कि उनको reverse करना है कि majority decision जो है lower court का reverse हो जाए ठीक है Supreme Court ने जो decision दिये ठीक है अब गाई उनको reverse करना है तो गाई देखे हाफ से ज्यादा है अब गाई देखे हाफ कितने हो जाएंगे मेरे nine के half करता हूं तो 4.5 गाई देखे हाफ से ज्यादा decision जो है favor में होने चाहिए ठीक है जब भी तो reverse होंगे वो तो इसलिए मैंने क्या कर वही वो reverse कर दे कोट कि यह गाई 22 देखे 22 में क्या क्या रहा है five bluffs of which three are defective are to be tried into पॉइंट इन डार्क रूम ना नंबर ऑफ ट्राइल दा रूम सेल भी लाइट अब गाई देखे क्या क्या रहा है कि हमारे पास मांच बलफ है टोटल ठीक है जिन से हम लाइट जला सकते हैं अब गाई देखे हमारे तीन बलफ क्या है कि डिफेक्टिव है ठीक है और टू तो क्या है तो गाईट अब गास धिए ठekने तरुम रेंहें जो मेंट रहा हैं जिए डिफेक्टिव है Veter तो यही मेरे जो हैं पोसीबल आउटकम बन सकते हैं ठीक है अब देखें रीक इतना होता है मेरा ठीकिए किटन ओता है मेरा 2CW1 पलफ अब गई देखें से जिरो कितना होता है 2CW1 कितना होता है देखें आरे बाध बाल कितने होता है का थे की सिरिक होता है गाई देखें कितना हो जाएगा तीन दूमारी 6 comes ॥ 2CWdug बुपें ही लेली है